देश में अगले साल ही लोकसभा का चुना होने वाला है जिसको लेकर उत्तरप्रदेश में अभी से सियासी माहोल बनाने की कोशिस की जाध ही है सभी पार्टिया अपने अपने वोटरों को साधने लुभाने में लगी हुई है इसे बीच उत्तर प्रदेश की राजनिती में इस समय समाजवादी पार्टी के महासचीव शिवपाल यादो के एक बयान से सियासी हलचल तेज है सपा नेता शिवपाल यादो ने सपा प्रमुख और अपने भतीजे अखिलेश यादो को लेकर एक ऐसा बयान दिया जिसके बाद से यूपी की राजनिती में सियासी हलचल तेज हो गई क्या कुछ कहा शिवपाल यादो ने पूरी खबर रिपोर्ट में देखिए आपको बता दे कि शिवपाल यादो करनोस दौरे पर गये थे हिंदुस्तान में रहता है सब मांगते हैं कि अब चौवीश के चुनाओं में क्या अख्लेश जी करनोस से चुनाओ लड़े आप वे सब लोग समझ रहे हैं आप अच्छे जानते हैं राश्य नेतर और सब समझी रहे हैं और भोल भी दिया है अधिल करें जानते हैं तो समझते हैं अभी करेंगे तो चाचा जी कि का इच्छा है चाचा की राए क्या है आप पर जुनाओ लड़े हमारी तो चाहे लड़े तो सुना आपने मेरी तो इख्षा है क्या खिलेश यही यानि कनौस से चुनाव लड़े इसके पीछे भी बड़ी वज़ा है वज़ा यह है कि UP की कनौस जो लोग समा सीट पर समाजवादी पार्टी का दबदबा रहा है हलांकि इस समय यह सीट बीजे पी के खाते में है साल 1998 से 2014 तक इस सीट पर सपा का कब जा रहा है साल 1998 के चुनाव में प्रदीप सिंग फिर 1999 में मुलान सिंग और फिर 2000 के उप चुनाव में अखिलेश यादो और 2004 और 2009 के चुनाव में भी अखिलेश यादो ने जीत दर्च की थी इसके बाद साल 2012 के उप चुनाव और 2014 के उप चुनाव में दिमपल यादो ने सीट पर जीत दर्च की थी इसके बाद फिर साल 2019 के चुराव में बीजेपी नेता सुब्रत पाठक ने डिम्पल यादों को हराया इस वज़ा से ही शुपाल चाहते हैं कि अखिलेश यहां से ही चुनाव लले बरहाल आप किस खबर तक आ रहा है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए